Hi guys, welcome. तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं C Programming tutorial की एक पूरी सीरीज, जिसमें मैं आपसे बात करूंगा C Programming के प्रैक्टिकल सेशन के बारे में। तो कौन-कौन से टॉपिक ऑफ द कंटेंट रहने वाले हैं हमारे और कौन-कौन से लोग इस सेशन को ज्वाइन कर सकते हैं सो that उनको नॉलेज मिले और वो अपने प्रैक्टिकल, अ, कंप्लीट कर लें इस C Programming के ऊपर। तो सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ कि मैंने ऑलरेडी एक थ्योरी सेशन लिया था। I hope अगर आपने वो देखा होगा तो थ्योरी, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट आपके समझ आ गए होंगे आपको। मैंने वो बोर्ड पे लेक्चर लिए थे, आपको I hope कि वो चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। लेकिन फिर भी कुछ लोग मुझे मैसेज कर रहे थे कि आप प्रैक्टिकल, अ, अपलोड करिए जिसमें आप कोडिंग करके दिखाइए। तो मैं ये पूरी सीरीज़ अपलोड करूंगा जिसमें क्या-क्या कंटेंट हम रखेंगे ये मैं बता देता हूँ और कौन-कौन लोग इससे, किन-किन लोगों को हेल्प मिलेगी वो भी बता देता हूँ। तो अगर आप हैं, जैसे मैंने ऊपर ही लिख रखा है, देखिए BCA, MCA, BTech student या फिर नीलिट का कोई भी कोर्स कर रहे हैं, O level, A level, जिसमें C Programming है, अगर आप ओल्ड सिलेबस के स्टूडेंट हैं, आपको पेपर देना है तो आपको ये जो ट्यूटोरियल की सीरीज है बहुत हेल्प करने वाली है। आप कोई भी डिप्लोमा प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, आप फॉर एग्जांपल पॉलिटेक्निक या और कोई डिप्लोमा प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं, जहां पर भी आपके लिए C Programming का एक सब्जेक्ट है तो आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है ये ट्यूटोरियल। तो पूरा ट्यूटोरियल वीडियो देखिए और जो भी आपके डाउट्स हैं वो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछिए। टॉपिक हम कौन-कौन से कवर करने वाले हैं उस पर एक बार बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले I will start with the introduction to the C programming. After that the basics of the programming, like हम किस तरीके से उसके अंदर कंट्रोल स्टेटमेंट लगाते हैं, इसके अंदर में if else, लूप, सारे लूप, स्विच, ब्रेक, ये सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा, उनके ऊपर के प्रोग्राम्स भी आपको समझाऊंगा। उसके बाद हम बात करेंगे एरे की। तो एरे के अंदर starts from the one dimensional array to two dimensional array. उसके बाद एरे ऑफ द कैरेक्टर्स यानी कि स्ट्रिंग, वो सब चीज़ें भी मैं आपको बताऊंगा। फंक्शंस का क्या रोल होता है, फंक्शंस के बाद हम उसमें पॉइंटर्स का क्या रोल होता है, पॉइंटर्स आप समझ गए होंगे जिसमें हम एड्रेस स्टोर करने की बात करते हैं, या फिर हमारे पास call by value, call by reference, ये क्या कॉन्सेप्ट हैं, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होते हैं, ये जरूर पूछे जाते हैं अगर आपसे कोई सी में इंटरव्यू लेता है या फिर सी में आपका कहीं भी कोई एप्टीट्यूड टेस्ट होता है तो। उसके बाद, अ, पॉइंटर्स के बाद स्ट्रक्चर और फिर डेटा स्ट्रक्चर का इंट्रोडक्शन भी मैं आपको बताऊंगा। डेटा स्ट्रक्चर में क्या इंट्रोडक्शन, फॉर एग्जांपल आपका जो डेटा स्ट्रक्चर होता है सी के अंदर इंटरनली जो डेटा स्टोर होता है वो किस फॉर्मेट में होता है, जैसे लिंक लिस्ट या फिर स्टैक या फिर क्यू, वो क्या होते हैं उसके बारे में भी मैं आपको बेसिक बताऊंगा। तो ये सारे टॉपिक्स हैं जो हम कवर करने वाले हैं। I hope you will enjoy the series और मैं ये सारा आपको प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि सी के बारे में थोड़ा सा मैं ओवरव्यू दे देता हूँ। तो C is a kind of you can say it is a middle level language हम इसको बोलते हैं, और इसके जो फादर थे वो थे Dennis Ritchie. Now let's talk about the softwares we can use, or we can say the editors we can use for making the C program. So in the previous years we were using you know kind of the softwares like Borland C, ये यूज हम कर लेते थे, Borland C, Turbo C ये हम यूज करते थे, राइट। Borland C, Turbo C आप देखोगे तो ये हम यूज करते थे, बट अब हम ये सॉफ्टवेयर यूज नहीं करते हैं क्योंकि और एडवांस एडिटर्स आ चुके हैं। तो मैं जो अपने एग्जाम्पल के अंदर लेने वाला हूँ वो नाम है डेव सी पी पी। तो ये डेव सी पी पी का सॉफ्टवेयर हम यूज करेंगे अपने जो भी एग्जाम्पल्स मैं आपको करके दिखाऊंगा उनको समझाने के लिए। और कौन-कौन से हैं, अब आप सबलाइम यूज़ कर सकते हो, आप विजुअल स्टूडियो कोड यूज कर सकते हो, आप नेटबीन्स यूज कर सकते हो। तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जिसमें आप C Language की कोडिंग कर सकते हो। तो I hope कि आप जो है ये डेव सी पी पी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए और उसको इंस्टॉल कर लीजिए। फिर उसके बाद आप मेरे साथ कोडिंग करिए। तो चलिए हम चलते हैं वापस अपनी कोडिंग विंडो की तरफ, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको प्रोग्राम बनाने हैं सी के। तो let's go back to the coding window, और उसके अंदर आपको क्या करना है, जो भी विजुअल स्टूडियो डेव सी पी पी का जो सॉफ्टवेयर है आप उसको क्लिक करके उसको ओपन करेंगे और आपकी विंडो ओपन हो जाएगी। विंडो ऑलरेडी मैंने ओपन कर रखी है। इसके अंदर मैं कोडिंग लिखना स्टार्ट करूंगा और फिर उस फाइल को सेव करूंगा, और सेव करने के बाद फिर मैं आपको वो प्रोग्राम चला के दिखाऊं। तो सबसे पहले सी के प्रोग्राम के अंदर मैं आपको समझा देता हूं कि इसके अंदर एक मैंडेटरी फंक्शन होता है हमारा, जिसको हम बोलते हैं मेन फंक्शन। तो मेन फंक्शन हम आपको बनाना जरूरी होता है। अब देखिए किस तरीके से इसमें पहले हमें हेडर फाइल जो जोड़नी होती है। तो हेडर फाइल क्या होती है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। हेडर फाइल यानी हमारे जो सी की जो हमारे फंक्शंस हैं उनकी रेफरेंस हेडर फाइल से मिलता है हमारे प्रोग्राम को। तो यहाँ पर पहले जो नेसेसरी हेडर फाइल्स हैं वो मैं ऐड कर लेता हूँ, लेकिन लेटर ऑन हो सकता है मैं और भी हेडर फाइल की जरूरत पड़े। तो मैं कौन कौन सी ऐड कर रहा हूँ, इंक्लूड स्टूडियो डॉट एच, और दूसरी हेडर फाइल मैं ऐड कर लेता हूँ include conio dot H, right, conio dot H. ये दो हेडर फाइल मैं ले रहा हूँ। उसके बाद क्या करूँगा, आपका सी का प्रोग्राम है उसके अंदर आपके प्रोग्राम के अंदर अगर आपको उसको रन करना है तो मेन फंक्शन होना बहुत ज़रूरी है। तो मैं इसमें मेन फंक्शन बना लेता हूँ, वॉइड मेन। मेन को एग्जाम्पल को आप इस तरीके समझ सकते हो कि जैसे हमारा ना ट्रेन चल रही है, तो ट्रेन के अंदर जिस तरीके से आपका इंजन बहुत कंपलसरी होता है, उसी तरीके से सी के प्रोग्राम के अंदर मेन फंक्शन आपका कंपलसरी होता है। इसके बाद हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर कोई भी कमांड इसके अंदर दे देंगे। जैसे अभी मैं क्या चाहता हूँ कि मेन के अंदर I just want कि मुझे कुछ प्रिंट करवाना है, तो मैंने मैसेज दे दिया this is my first C program, ये मैंने लिख दिया must my first C program, right. अब ये मेरा सी का प्रोग्राम बन गया, मैं इसको सेव कर लूंगा। सेव आप किस एक्सटेंशन से करोगे, आप सेव करोगे उसको डॉट सी एक्सटेंशन से। तो मैंने ऑलरेडी ये एक्सटेंशन से सेव कर रखा है, आप देखिए सी ट्यूट्स इस नाम से मैंने इस फाइल को सेव कर रखा है। अब मैं इसको कंट्रोल ऐसे सेव कर देता हूँ। रन किस तरीके से करेंगे वो आप देख लीजिए। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा एग्जीक्यूट, यहाँ पे लिखूंगा मैं कंपाइल एंड रन।
right. Include conio dot h, include stdio dot h, और यहाँ पर इसने दिया मेरे को h, मेरे से यहाँ पे छूट गया। चलिए इसको मैं सेव करके फिर से रन कर लेता हूँ, कंपाइल एंड रन। अब आप देखेंगे इसमें एक अलग से विंडो ओपन होती है आउटपुट के लिए। तो इसमें जैसे आप टर्बो सी या बोलैंड सी यूज करेंगे उसमें क्या होता है, उसी विंडो में आपके आउटपुट होकर वापस आपका प्रोग्राम वहीं चला जाता है के बाद, इसीलिए आपको गेट सी एच फंक्शन का यूज करना पड़ता है। अगर आप डेव सी पी पी लगाएंगे तो आपको गेट सी एच फंक्शन के लगाने की जरूरत नहीं है। तो चलिए ये आपकी आउटपुट आ गई, ये आपकी आउटपुट है, और इसके बाद आपको ये पीछे जो कोडिंग विंडो है आप इसको मैं क्लोज कर देता हूँ और वापस आ जाता हूँ अपनी कोडिंग विंडो की तरफ। तो इसमें मुझे कोडिंग लिखनी है और जब भी मुझे रन कराना है मुझे यहाँ पे जाना है एग्जीक्यूट और मुझे करना है कंपाइल एंड रन। तो I hope कि जिस तरीके से मैं ये प्रोग्राम चला रहा हूँ आप उसी तरीके से चलाएंगे तो आपको भी ये चीज़ें समझ आने लगेंगी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सी के अंदर सबसे पहला इंपॉर्टेंट रोल होता है कि वेरिएबल हम किस तरीके से यूज करते हैं। तो वेरिएबल के लिए जैसे मैंने आपको थ्योरी क्लास में समझाया था, आपको टाइप पता होना चाहिए कि आप किस तरीके के डेटा टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर करना चाहते हो। तो suppose you want to declare a variable of integer type, so how you can do that? So you need to declare a variable like, uh, and the variable declaration must be the first statement. आपको वेरिएबल डिक्लेयर प्रोग्राम के स्टार्टिंग में ही करने पड़ेंगे। तो मेन फंक्शन के अंदर ही मैं सारी की सारी कोडिंग कर रहा हूँ, लेकिन लेटर ऑन ऐसा होगा कि हो सकता है मैं अलग से फंक्शन बनाऊं और उन फंक्शन को मेन से कॉल करूं, यानी मेन को मैं सिर्फ कॉलिंग के लिए यूज करूं। बट इस एग्जांपल के अंदर अभी मैं मेन के अंदर ही बेसिकली कोडिंग कर रहा हूं। तो किस तरीके से करेंगे हम, यहाँ पे मैंने लिखा अगर मुझे इंटीजर वेरिएबल डिक्लेयर करने हैं तो how can I declare like int a is equal to 10, इसका मतलब एक वेरिएबल बन गया जिसके अंदर मैं 10 वैल्यू स्टोर कर रहा हूँ। इसी तरीके से b is equal to 20, एक और वेरिएबल बन गया जिसके अंदर मैंने वैल्यू डाल दी 20 and the name of the variable is b। तो in this scenario there are two variables I have already declared, a and b, and the type of the variable is int. It means it may store the values of negative and positive as well, but there is a certain range. I cannot store the lesser values minus 32768 and the greater values rather than 32767, because that is the range of the integer value can store. Now how I will print the value, अगर मुझे इन्हीं वेरिएबल की वैल्यू को प्रिंट करना है तो मैं किस तरीके से करूंगा, देखिए printf, this is the function in C language to print anything. If you have to give the same message you can pass on in the double quotes. अगर आपको लगता है कि आपको किसी वेरिएबल की वैल्यू प्रिंट करनी है तो आपको उसका टाइप ऑन, टाइप पास ऑन करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल मैं देना चाहता हूं द वैल्यू ऑफ, है ना, ये तो एज इट इज रहे, मैंने लिखा द वैल्यू इज लिख देते हैं, द वैल्यू इज, द वैल्यू इज किस, क्या वैल्यू है, ए की वैल्यू अगर मुझे प्रिंट करनी है तो ए की वैल्यू को प्रिंट करने के लिए मुझे ए का टाइप बताना पड़ेगा। तो a is basically of integer type and we have a special symbol for integer type and that is percentage d. Percentage d means it is the value of an integer type variable. Now if we have to define another value, how we can do that? And suppose मुझे दूसरे की वैल्यू भी लिखनी है तो मैं कैसे करूंगा, and, uh, And, uh, second value, I can say second value is right. इसको मैं किस तरीके से करूंगा, the second value is percentage d comma comma लगा के अब ये दोनों वैल्यू किस किस के लिए थी मुझे वो बताना पड़ेगा। यानी पहली वैल्यू थी मेरी, सपोज, uh, ए के लिए और दूसरी वैल्यू थी बी के लिए, तो मुझे वो दोनों वेरिएबल यहाँ पे बताने पड़ेंगे। नाउ आई कैन सी जो परसेंटेज डी के अलावा मैसेजेस हैं वो एज इट इज आ जाएंगे, और जहां पर परसेंटेज डी यूज हुआ है वो बताया, बताएगा कि वो किस वेरिएबल के लिए यूज हुआ है। तो पहला परसेंटेज डी है मेरा ए के लिए, दूसरा परसेंटेज डी है मेरा बी के लिए, राइट, ये वाला percentage D. Now we can see what is the output. So it's not mandatory कि आप सी के अंदर अगर आप कोई वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हो तो क्या होगा कि आपको बहुत बड़ा प्रोग्राम ही होगा। इस प्रोग्राम के अंदर मैंने जस्ट वेरिएबल डिक्लेयर किए और जस्ट उनकी वैल्यू को प्रिंट कर दिया। तो इट्स नॉट मैंडेटरी कि आपने वेरिएबल डिक्लेयर करे हैं तो आप उसमें इनपुट भी लोगे या फिर आपके प्रोग्राम के अंदर वेरिएबल डिक्लेयर हो ही हो, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। अगर आपको वेरिएबल डिक्लेयर करने की जरूरत है तभी आप उनको डिक्लेयर करेंगे। So that that's, uh, now let's run the program. So what I need to do, I need to click on the execute and compile and run. Once I click on this, now I can see the values. The value of A is 10 and the second value is 20. This is the way how we can declare multiple variables and how we can run, run them, right? Now another program. Now the question arises how we can declare the variable. We already know that. Now how we can take the value, input value in those variables. So now let's go back to the scanf command. So now in this scenario, I'm taking two variables, like, uh, uh, one is the A and another variable is B, right? But I have not initialized the values of A and B. Now I'm trying to take the input from the user. So what I need to do, first of all, I can give the message to the user like printf enter two numbers, right? मैंने यूजर को मैसेज दिया क्योंकि अगर मैं मैसेज नहीं दूंगा printf का तो यूजर को क्या होगा, सबसे पहले इनपुट की कमांड, उस इनपुट का कर्सर उसको ब्लिंक कर रहा होगा, बट यूजर को पता नहीं होगा कि मेरे को इनपुट डालनी है। तो इसलिए मैंने यूजर को एक मैसेज दे दिया पहले कि आपको दो नंबर एंटर करने हैं। तो अब क्या करेगा वो, इनपुट लेने के लिए कमांड है स्कैनएफ। स्कैनएफ यहाँ पर देखिए किस तरीके से percentage D, percentage D is denoting for integer. इसी तरीके से अगर मेरे पास करेक्टर होता तो मैं लेता परसेंटेज सी, मेरे पास फ्लोट होता तो मैं लेता परसेंटेज एफ। इसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट सिंबल्स असाइन है। तो मैं क्या करूंगा, परसेंटेज डी यानी for, uh, first variable and another percentage D for second variable. और अब ये वैल्यूज मुझे किसके अंदर लेनी है, तो अगर मुझे प्रिंट करानी थी तो मुझे वेरिएबल का नाम देना था ए कॉमा बी, बट अब मुझे उसके अंदर वैल्यू इनपुट लेनी है तो मुझे देना पड़ेगा M percent A comma M percent B, right. जब हम स्कैन करते हैं तो हम उसके साथ एम परसेंट लगाते हैं, बट जब हम सिर्फ प्रिंट करते हैं तो हम उसके साथ एम परसेंट नहीं लगाते। This is the way how we take the input with the help of the scanf statement and how we can print the value with the help of the printf statement. This is the way. Now what I need to do, I can make some calculations. For example, I have two values A and B. Now I can make the sum of them, like how, uh, So I have not declared another any third variable. I am declaring now c, right? And after taking the input, I am you know making the sum c is equal to a plus b, right? After that I can print the sum of the value also, and I can make some other calculations as well. But what I'm doing, I'm just trying to print the value, right? Print the sum is percentage d comma, and what is the variable which is holding the c sum variable? So that is c. So I can print the value of the c, right? So what is the program is actually all about? It is having three variables a, b and c. It is giving the message to the user, just enter two numbers. After that it is you know taking the input with the help of the scanf statement, and after that it is making the sum of two variables, and after that it is printing the result actually. So this is the way how we can implement the C program. Now let's run the code. I'll go to the execute, compile and run. Okay, ये मेरे से S type हो गया। अब मैं इसको दोबारा से सेव करके रन कर लेता हूँ। Compile and run. Now you can see the program is asking two numbers. So I'll give 12 and another number 13. So what should be the output? The output should be 12 plus 13, that is 25. So the answer should be the sum is 25. So let's see, right? The same result is over there, right? So this is the way, uh, you can take the input, and after making some calculations you can print the output as well. So that that is the basic program in which we discussed about how to declare the variables and how to take the input and how to make some calculations, and after that how we can print the values, right? So now we, we will go to the next questions, right? So this is the way how you can also, uh, make some practice questions. I'll give I'm giving you a hint. You can take the input as length and breadth, and after that you can make the calculations like area and perimeter as well. A lot more examples you can try out. I'll give in the description box as a, you know, I'll give, uh, the assignment link where you can calculate, you can you can practice, you can solve those questions, right? So अब हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसको मैं रफ कर देता हूँ। अब C Programming के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है किसी भी प्रोग्रामिंग के अंदर कि हम उसके अंदर कंट्रोल स्टेटमेंट का यूज किस तरीके से करते हैं। तो suppose what is the role of the control statement is basically, suppose हमारे पास 10 लाइन है, 10 कमांड हैं, तो वो एक एक करके सारी एग्जीक्यूट होती रहती हैं अगर हम उसके प्रोग्राम के फ्लो को कंट्रोल नहीं करते। बट कहीं पर मुझे लगता है कि I need to fix uh, the flow of the program. So what I need to do, I need to apply, uh, the control statement, and the control statements commonly used are if, else, loop. Loop के अंदर भी कई तरीके के लूप होते हैं जैसे while, for, do while. उसी तरीके से स्विच, ब्रेक, कंटिन्यू, इन स्टेटमेंट से हम अपने प्रोग्राम को कंट्रोल करते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं इफ एल्स, और इफ एल्स का मैं आपको बताऊंगा कि इफ एल्स के बाद क्या होता है। इफ के ब्लॉक के अंदर अगर आपकी इफ की कंडीशन ट्रू होती है तभी हमारा इफ का ब्लॉक एग्जीक्यूट होता है, but else is the optional part of if. It means it's not always mandatory that you need to put the else block, but if the condition is true then if block will be executed. If the condition is not true, it means the else block will be executed. So how we, uh, achieve that, let's take an example. मैं यहाँ पर सबसे पहले हेडर फाइल डाल रहा हूँ, include studio dot h. After that I am putting another header file include conio dot h, right. इसके बाद हम बात करेंगे मेन फंक्शन की। तो मैंने मेन फंक्शन बना दिया वॉइड मेन। इसके अंदर मैं यूजर से क्या प्रोग्राम बनाता हूँ कि मैंने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया, let's say int n is equal to, uh, suppose 0, right. But I will take the value, uh, in the n variable with the user. So मैं किस तरीके से लूंगा, प्रिंट एफ पहले मैंने मैसेज दिया, उसको मैंने लिखा एंटर द नंबर, राइट। और अब मुझे प्रोग्राम किस चीज़ का बनाना है, तो देखिए प्रोग्राम में मैं चाहता हूँ कि जो मेरा नंबर है मुझे चेक करना है whether that is divisible by 10 और नॉट, यानी वो 10 से डिवाइड हो जाता है नंबर पूरा पूरा या फिर नहीं होता, ये मुझे चेक करना है। तो मैं कैसे करूंगा, मैंने अब कंडीशन में दे दिया, यानी वो नंबर 10 से डिविजिबल है ये मुझे कैसे पता चलेगा। इफ वो जो नंबर यूजर ने डाला है, अभी तो डाला ही नहीं, हम ले लेते हैं पहले। कमांड क्या होती है हमारी, स्कैन एफ। तो मैंने स्कैन तो करवाया नहीं था, मैं करवा लेता हूँ scan F percentage D comma M percent N. N के अंदर अगर मुझे लेना तो मैं इस तरीके से करवाऊंगा परसेंटेज डी। ये तो सिर्फ मैसेज था, प्रिंट एफ जो मैंने लिखा enter the number, it was just an message. अब मुझे अगर इनपुट लेनी थी तो मुझे स्कैन एफ लगाना पड़ा, परसेंटेज डी एम परसेंट एन, इसका मतलब एन के अंदर वो नंबर चला गया। अब हम क्या करेंगे, वो नंबर डिविजिबल है या फिर नहीं है कैसे पता करेंगे। इफ एन का मॉड्यूलस अगर मैंने 10 से निकाला और वो मिल जाता है मुझे 0, इट मीन्स ये मेरी कंडीशन अगर ट्रू, ट्रू होगी तभी ये मेरा ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा। तो इस ब्लॉक के अंदर मैं क्या लिख देता हूँ, इस ब्लॉक के अंदर एक बात और याद रखना, इफ के साथ अगर आपके पास एक ही स्टेटमेंट है तो आप करली ब्रेसेस लगाओ या फिर ना लगाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता। बट अगर आपके पास मल्टीपल स्टेटमेंट्स हैं इफ या एल्स ब्लॉक के अंदर तो फिर आपको करली ब्रेसेस का लगाना जरूरी हो जाता है। बट बेटर प्रैक्टिस ये है कि आप करली ब्रेसेस का यूज करो। तो मैं इसके अंदर करली ब्रेसेस का यूज कर लेता हूँ और इस ब्लॉक के अंदर मुझे क्या लिखना है, प्रिंट एफ मैंने लिखा है यहाँ पर, uh, द नंबर इज डिविजिबल, राइट। ये मैंने मैसेज दे दिया, डिविजिबल, ये मैंने मैसेज दे दिया, ठीक है। अगर ये कंडीशन ट्रू होती है, इसका मतलब अगर देखो रिमाइंडर वाली कंडीशन तो आपको पता ही होगी, यानी कि अगर उस नंबर को डिवाइड करने के बाद 10 से अगर रिमाइंडर 0 आ जाता है तो रिमाइंडर कैसे चेक करते हैं, उसके लिए हम चेक करते हैं परसेंटेज के सिंबल से। तो यानी परसेंटेज 10, इसका मतलब उसको डिवाइड करने के बाद अगर वो 0 आ जाता है मतलब वो नंबर डिवाइड है पूरा पूरा। इफ में मैंने ये लिखा और एल्स में मैं दूसरी कंडीशन दे देता हूँ। तो एल्स में मैंने क्या दिया, print F, print F the number is not divisible, right. ये मैंने मैसेज दे दिया। मैं इसको स्क्रीन को थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ।
ओके, ये मैंने इसको यहाँ पे स्क्रीन को मैं थोड़ा ऊपर कर लिया। Okay, now I think you can see the complete screen. तो ये मेरा प्रोग्राम बन गया। यहाँ से मेरी हेडर फाइल शुरू हुई, फिर मैंने क्या किया, एक वेरिएबल डिक्लेयर किया, उसके बाद मैंने वो वेरिएबल इनपुट लिया यूजर से, उसके बाद मैंने उसको चेक किया कि वो नंबर मेरा डिविजिबल है या फिर नहीं है। आप खुद इस तरीके से प्रोग्राम बना सकते हो इसके ऊपर, जिसमें आप इवन ऑड चेक करने का प्रोग्राम बना सकते हो। बट ऑलरेडी मैं कई सारे अपने ट्यूटोरियल वीडियो में वो प्रोग्राम दे चुका हूँ, तो मैंने वो प्रोग्राम इस अपने एग्जाम्पल के अंदर कवर नहीं किया। आई होप कि आप वो वाला प्रैक्टिस खुद से कर पाओगे। अब चलिए चलते हैं हम इसको एग्जीक्यूट करने की तरफ। तो मैं कमांड विंडो की तरफ चलता हूँ, एग्जीक्यूट, यहाँ पे मैंने क्लिक किया compile and run. After that you can see it is asking a number. So मैंने नंबर दिया suppose 45, and now you can clearly see this is not divisible by 10. So if I press on the enter button, so it is clearly saying the number is not divisible, right? अगर मुझे दोबारा से रन करना है तो मैं दोबारा से इसको एग्जीक्यूट करवा देता हूँ, compile and run. Now I am giving the number complete divisible by 10, तो मैंने डाला 70 और ये मेरे को मैसेज दे रहा है द नंबर इज डिविजिबल. So this is the way how you can apply the if and else. But you can also apply multiple if, जिसमें आपने एक इफ कंडीशन फिर आपने दूसरी इफ कंडीशन लगा दी, तो उस केस में क्या होता है, वो इंडिपेंडेंट इफ होते हैं, यानी एक इफ का दूसरे इफ से कोई लेना देना नहीं है। हो सकता है दोनों कंडीशन ट्रू हो, हो सकता है आपकी एक ही कंडीशन ट्रू हो, हो सकता है कोई दोनों में से कोई भी कंडीशन ट्रू ना हो। तो ये भी मैं आपको एक एग्जांपल और बताऊंगा, और फिर उसके बाद हम बात करेंगे नेस्टेड इफ की, यानी इफ के अंदर इफ और इफ एल्स का लेटर। तो ये सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूँ, but this was in just simple example for making the use of if and else. I hope you got it what I try to explain. आपको समझ आ गया होगा, फिर भी नहीं समझ आया तो आप जो भी डाउट्स हैं आपके वो मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिए। I will be happy to give your answers and let's move to the next question.